Hello DAVians, welcome to a new class, जहां पर हमें साइंस के चैप्टर नंबर 11 को स्टार्ट करना है। इस चैप्टर में हमें ह्यूमन आई के बारे में डिटेल में पढ़ना है। ये इस चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है और अगर आपके इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी चाहिए तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपकी क्लास के हर सब्जेक्ट और हर चैप्टर को सबसे आसान तरीके से समझने के लिए आप DAV GURU के PLAYLIST में जा सकते हैं, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोस मिल जाएंगे। यहां से आप अपने क्लास के वीडियोस को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा ताकि जितने भी नए वीडियोस आते हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। हमेशा की तरह चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ब्रेन मैपिंग करेंगे, जिससे कि हमें पता चलेगा कि इस चैप्टर में हमें आखिर पढ़ना क्या-क्या है। सबसे पहले हमें चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखना है, इसको हम लोग पिछले चैप्टर से कनेक्ट करेंगे। उसके बाद हमें ह्यूमन आई के बारे में पढ़ना शुरू करना है। ह्यूमन आई के बारे में पढ़ेंगे, ब्लाइंड स्पॉट क्या होता है उसके बारे में पढ़ेंगे और हम लोग कलर्स को कैसे देख पाते हैं इसके बारे में समझेंगे। उसके बाद हमारा टॉपिक होगा working of the human eye. Human eye काम कैसे करता है। इसके अंदर दो सब टॉपिक्स है, जिसमें कि एक है रेंज ऑफ विजन, दूसरा है डिफेक्ट ऑफ विजन। फिर हमें आई केयर के बारे में पढ़ना है, उसके बाद विजुअली चैलेंज पर्सन्स के बारे में पढ़ेंगे। फिर हम देखेंगे कि हम उनकी मदद यानी कि विजुअली चैलेंज पर्सन्स की मदद कैसे कर सकते हैं और सबसे अंतिम में ब्रेल सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। आपको बस इस क्लास को पूरा अटेंड करना है, जितने भी टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे सब आपके दिमाग में जाकर फिट हो जाएगा। इस दुनिया में हमारे आसपास जो कुछ भी है उसके बारे में हमें हमारे सेंस से पता चलता है। हम लोग उसको सेंस कर पाते हैं तभी हमें फील होता है और उसको सेंस करने के लिए हमारे पास 5 सेंस ऑर्गन्स है जिनका नाम आपको डेफिनेटली पता होगा, आप कमेंट में लिख सकते हैं। आप इमेजिन कीजिए कि अगर हमारे बॉडी से वो पांचों सेंस ऑर्गन्स अचानक से गायब हो जाए तो क्या होगा। क्या हम लोग कभी पता कर पाएंगे कि हमारे आसपास क्या हो रहा है? इन पांचों सेंसेस में से सबसे इंपॉर्टेंट सेंस ऑफ साइट यानी कि देखने को माना जाता है। इसीलिए ह्यूमन आई को सबसे कीमती और सेंसिटिव ऑर्गन माना जाता है, क्योंकि इसी के वजह से हम लोग अपने आसपास की चीज़ों को देख पाते हैं। आईज हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है ही, लेकिन शायद ये सबसे परफेक्ट ऑप्टिकल डिवाइस भी है जो कि नेचर ने हमें दिया है। ऑप्टिकल डिवाइस कहने का मतलब क्या हुआ? ऐसा डिवाइस जो कि लाइट रेज को मैनिपुलेट कर सकता हो, उसे हम लोग ऑप्टिकल डिवाइस कहते हैं। केवल हमारी आंखों के वजह से ही हम लोग प्राकृतिक सुंदरता को देख पाते हैं। हम सभी जानते हैं कि हमारी आंखें हमारे लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशियल रोल प्ले करती है, क्योंकि हम अपनी आंखों का इस्तेमाल बहुत सारे एक्टिविटीज़ के लिए करते हैं, जैसे कि पढ़ना, लिखना, ड्राइविंग करना, नेचर को ऑब्जर्व करना और भी ऐसे बहुत सारे काउंटलेस एक्टिविटीज़ हैं जो कि हम अपनी आंखों के बिना नहीं कर सकते हैं। हम लोग पिछले चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ चुके थे कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है और ये लेंसेज के साथ कैसे रिलेटेड है। हम लोग अलग-अलग लेंस के लिए अलग-अलग तरह का रे डायग्राम बनाए थे, ऑब्जेक्ट को अलग-अलग डिस्टेंसेस पर रखकर, और हमें पता चला था कि कैसे इमेज का फॉर्मेशन होता है। हमने अलग-अलग टाइप के लेंसेज से बनने वाले इमेज के नेचर, उसके पोजीशन, उसके रिलेटिव साइज के बारे में डिटेल में स्टडी किया था। हम लोग ये भी जानते हैं कि जब किसी ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रेज हमारी आंखों तक पहुंचती है तभी वो ऑब्जेक्ट हमें दिखाई देता है। ये सब कुछ हम लोग पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं और इन्हीं सब बेसिक आइडियाज़ की मदद से इस चैप्टर में हम लोग ह्यूमन आई को स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए इस चैप्टर का सबसे पहला मेन टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो कि है the human eye. हमारी जो आंखें हैं वो लगभग स्फेरिकल होती है, उनका शेप स्फेरिकल होता है और इसका डायमीटर 2.5 सेंटीमीटर के आसपास होता है। मतलब ये जो लेंथ है यहाँ से लेकर यहाँ तक का, ये 2.5 सेंटीमीटर के आसपास होता है। लाइट हमारी आंखों में एक ट्रांसपेरेंट कर्व्ड फ्रंट सरफेस के थ्रू एंटर करता है। ये वाला जो कर्व सरफेस है इसी के थ्रू लाइट हमारी आंखों में एंटर करता है। ये सरफेस ट्रांसपेरेंट होता है, इसका कलर वाइटिश होता है और इसको कॉर्निया कहा जाता है। इसका मेन फंक्शन होता है हमारी आंखों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना। ये एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम करता है। इस लेयर के अंदर में थोड़ा सा खाली स्पेस होता है। इस स्पेस में एक लिक्विड भरा रहता है जिसको कि एक्वस ह्यूमर कहा जाता है। कॉर्निया के जस्ट पीछे एक डार्क कलर का मस्कुलर डायफ्राम होता है जो कि जरूरत के हिसाब से फैल और सिकुड़ सकता है। उसको आइरिस कहा जाता है। हमारी आंखों में जो ब्लैक वाला पोर्शन दिखाई देता है ना, उसी को आइरिस कहते हैं। आइरिस पिगमेंटेड हो सकता है, मतलब इसमें खास तरह के पिगमेंट पाए जा सकते हैं और इसी के वजह से हर आदमी की आंखों का कलर अलग-अलग हो सकता है। कुछ आदमी की आंखों का कलर ब्लैक होता है, कुछ की आंखों का कलर ब्राउन होता है और कुछ का ब्लू होता है। एक छोटा सा अपर्चर यानी कि ओपनिंग होता है हमारे आइरिस के सेंटर में। जैसे कि ये वाला ब्लैक वाला पार्ट है, इसके बीच में एक ओपनिंग होता है। इस ओपनिंग का साइज वेरिएबल होता है, यानी कि ये भी बड़ा छोटा हो सकता है, ये भी सेल्फ एडजस्टेबल होता है और इस अपर्चर को, इस ओपनिंग को प्यूपिल कहा जाता है। हमारी आंखों के बीचों बीच यहाँ पर जो डार्क कलर का एक होल जैसा दिख रहा है उसी को प्यूपिल कहा जाता है। प्यूपिल हमें ब्लैक कलर का दिखाई देता है क्योंकि ये थोड़ा सा भी लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता है, ये सभी लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारी आंखों के अंदर भेज देता है। आइरिस रेगुलेट कर सकता है कि कितनी मात्रा में लाइट हमारी आंखों में एंटर करेगी और इसके लिए वो प्यूपिल के साइज को बड़ा या छोटा कर सकता है। एग्जाम्पल के लिए जब हम लोग डिम लाइट में जाते हैं, बहुत कम रोशनी वाले एरिया में जाते हैं, तो हमारा प्यूपिल बड़ा हो जाता है ताकि अधिक से अधिक लाइट हमारी आंखों में एंटर कर सके और हमें चीज़ें दिखाई दे सके। लेकिन जब हम ब्राइट लाइट में जाते हैं तो हमारा प्यूपिल छोटा हो जाता है ताकि ज़रूरत से ज़्यादा लाइट रेज हमारी आंखों में ना पहुंच सके और हमारी आंखों को डैमेज ना कर सके। आपने कभी ना कभी ज़रूर फील किया होगा कि जब हम लोग अंधेरे कमरे से निकलकर अचानक से धूप में चले जाते हैं तो हमारी आंखें चौंधिया जाती है, हमें कुछ भी दिखाई नहीं देने लगता है। लेकिन कुछ समय के बाद जब हम लोग खड़े रहते हैं धूप में तो हमें साफ-साफ दिखाई देने लगता है, क्योंकि जब तक हम लोग अंधेरे में थे प्यूपिल का साइज बड़ा था, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लाइट को कैप्चर कर सके और हमें अच्छे से दिखाई दे। लेकिन जब हम लोग अचानक से धूप में चले गए तो प्यूपिल का साइज़ तो वही था, अचानक से तो चेंज नहीं होता है, और अचानक से बहुत ज़्यादा लाइट हमारी आंखों में पहुंचने लगी। इसी वजह से हमारी आंखें चौंधिया जाती है। लेकिन कुछ देर ब्राइट लाइट में रुक जाने के बाद हमें साफ-साफ दिखाई देने लगता है, क्योंकि हमारा प्यूपिल उसी हिसाब से एडजस्ट हो जाता है। इस सेल्फ एडजस्टमेंट के कारण हमारा प्यूपिल केवल हमारे आंखों के इंटीरियर पार्ट्स को ही प्रोटेक्ट नहीं करता है, बल्कि ये हमारे इमेज फॉर्मिंग एबिलिटी को भी इम्प्रूव करता है। हमारी आंखों पर अच्छे से अच्छा इमेज बनता है और उसी वजह से हमें साफ-साफ दिखाई देता है। हमारी आंखों में एंटर करने वाले लाइट रेज को फोकस करने का काम आई लेंस करता है। हम आपको पढ़ाए थे कि जब तक लाइट रेज एक दूसरे को इंटरसेक्ट न करे या इंटरसेक्ट करती हुई प्रतीत ना हो, तब तक इमेज का फॉर्मेशन नहीं होता है। हमारी आंखों में जो आई लेंस होता है वो ऑब्जेक्ट से आने वाले लाइट रेज को फोकस कर देता है और एक दूसरे से इंटरसेक्ट करवा देता है। इसी वजह से इसका इमेज हमारी आंखों के रेटिना पर बन जाता है। ये वाला जो पोर्शन है ना, इसको रेटिना कहते हैं। जब रेटिना पर किसी ऑब्जेक्ट का इमेज बनता है तभी वो ऑब्जेक्ट हमें दिखाई देता है। हमारी आंखों का जो लेंस है वो एक कॉन्वेक्स लेंस है और ये एक ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन लेयर से मिलकर बना हुआ है। हमारी आंखों का लेंस बीच में हार्ड होता है और एज की तरफ बढ़ने पर धीरे-धीरे ये सॉफ्ट होते जाता है। अब हमारी आंखों में एक लेंस है तो इसको ज़रूर कोई ना कोई होल्ड करके रखा होगा, उसको अपने पोजीशन पर बना के रखा होगा। उसको अपने पोजीशन पर बना के रखता है एक मसल जिसका नाम है सिलियरी मसल। जैसे ये हमारी आंखों का लेंस है तो यहाँ पर जो मसल है ऊपर में और यहाँ पर जो नीचे में मसल है, इन्हीं दोनों मसल्स को सिलियरी मसल कहते हैं। सिलियरी मसल्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम होता है जो कि आपको अच्छे से समझना है और याद रखना है। सिलियरी मसल्स जो होते हैं ना, वो हमारे लेंस के कर्वेचर को बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। कर्वेचर का बढ़ना यानी कि लेंस मोटा हो सकता है कुछ इस तरीके से, और कर्वेचर का घटना यानी कि लेंस पतला हो सकता है कुछ इस तरीके से। लेंस का कर्वेचर चेंज होने के कारण लेंस का फोकल लेंथ भी चेंज होता है। जब लेंस का कर्वेचर बढ़ता है ना, लेंस मोटा हो जाता है तो फोकल लेंथ पास में आ जाता है, और जब लेंस का कर्वेचर पतला होता है तो फोकल लेंथ बहुत दूर हो जाता है, इधर जगह ही नहीं है, बहुत दूर हो जाता है फोकल लेंथ। जब हमें कोई पास का ऑब्जेक्ट देखना होता है तो इस पर फोकस करने के लिए सिलियरी मसल इस वाले लेंस के कर्वेचर को बढ़ा देता है ताकि इसका फोकल लेंथ घट जाए और वो इस पॉइंट पर फोकस कर सके। और जब हमें दूर का ऑब्जेक्ट देखना होता है तो सिलियरी मसल हमारे लेंस के कर्वेचर को घटा देता है, जिससे कि इसका फोकल लेंथ बढ़ जाता है और हम लोग दूर के ऑब्जेक्ट पर फोकस कर पाते हैं। हमारी आंखों में जो लेंस है वो एक कॉन्वेक्स लेंस है, इसीलिए वो ऑब्जेक्ट का एक रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है। अब रियल तो ठीक है, रियल का मतलब क्या हुआ, लाइट रेज एक्चुअल में एक दूसरे को काटती है, उसके बाद इमेज का फॉर्मेशन होता है। लेकिन इन्वर्टेड इमेज का मतलब क्या हुआ, इन्वर्टेड इमेज का मतलब हुआ कि अगर बागर बिल्ला ऐसे आ रहा है हमारे सामने तो हमारी आंखों पर उसका इमेज कुछ ऐसे बनेगा, उल्टा बनेगा। लेकिन हमें बागर बिल्ला उल्टा क्यों नहीं दिखाई देता है, हमें ऐसे सीधा क्यों दिखाई देता है? देखिए एक्चुअल में इमेज ऐसा ही बनता है हमारी आंखों के रेटिना पर, लेकिन हमारा ब्रेन उसको सीधा करके ऐसा बना देता है। इसीलिए सामने से आता हुआ कोई भी व्यक्ति हमें सीधा दिखाई देता है, उल्टा नहीं। अच्छा, रेटिना के बारे में तो हम लोग पहले ही डिस्कस कर लिए। इमेज का फॉर्मेशन जिस लेयर पर होता है हमारी आंखों के अंदर, उसी लेयर को रेटिना कहा जाता है। जैसे अगर आप कभी प्रोजेक्टर पर मूवी देखे होंगे तो आपको पता होगा कि प्रोजेक्टर से जो लाइट रेज निकलता है उसको देखने के लिए हमें एक स्क्रीन चाहिए। जब हम लोग सामने में स्क्रीन लगाते हैं तभी हमें मूवी या वीडियो या इमेज इस वाले स्क्रीन पर दिखाई देता है। बिल्कुल उसी तरह से हमारी आंखों का जो लेंस है वो भी इमेज का फॉर्मेशन करता है, और जब वो इमेज इस वाले स्क्रीन पर पड़ता है यानी कि रेटिना पर पड़ता है तभी वो ऑब्जेक्ट हमें दिखाई देता है। रेटिना एक लाइट सेंसिटिव स्क्रीन होता है, मतलब ऐसा स्क्रीन जो कि लाइट को सेंस कर सकता है, लाइट को फील कर सकता है। ये एक डेलिकेट मेम्ब्रेन होता है, मतलब बहुत ही नाजुक झिल्ली होता है। अगर ये डैमेज हो गया तो हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा। और इस पर बहुत बड़ी संख्या में अनगिनत लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं जिनको कि फोटो रिसेप्टर्स भी कहा जाता है। ये लाइट सेंसिटिव सेल्स दो टाइप के होते हैं, एक होता है रॉड शेप्ड सेल्स और एक होता है कोन शेप्ड सेल्स। इनके नाम से ही पता चल रहा है कि इनका शेप कैसा होता होगा। रॉड शेप्ड का मतलब हुआ कि ऐसा सेल जो कि एक रॉड जैसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है। और कोन शेप्ड का मतलब हुआ कि ऐसा सेल जो कि एक कोन जैसा दिखता है, इनका शेप कुछ ऐसा होता है। इन दोनों सेल्स का काम होता है कि हमारी आंखों में जो लाइट रेज एंटर करती है उसको सेंस करना, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना और फिर उसको हमारे ब्रेन तक ट्रांसफ़र करना। लेकिन अगर हम लोग थोड़ा डिटेल में जाएं तो दोनों का काम एक दूसरे से थोड़ा डिफरेंट होता है। ये जो रॉड सेल्स होते हैं ये अमाउंट ऑफ लाइट एनर्जी को रिस्पॉन्ड करते हैं, मतलब कितनी मात्रा में लाइट एनर्जी हमारी आंखों में एंटर कर रही है उसके बारे में डिटेल, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का काम रॉड सेल्स का होता है। और जो कोन सेल्स होते हैं ये कलर्स को रिस्पॉन्ड करते हैं, मतलब जो लाइट रे हमारी आंखों में एंटर करी है उसमें कौन-कौन सा कलर्स प्रेजेंट है उसके बारे में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने का काम कोन सेल्स का होता है। डिम कंडीशन में हमारा विजन कैसा होगा, कम लाइट में हम लोग देख पाएंगे या नहीं देख पाएंगे, इसके लिए रॉड्स ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर हमारी आंखों में बहुत ज़्यादा अमाउंट में रॉड्स प्रेजेंट होंगे, रॉड सेल्स प्रेजेंट होंगे, तो हमें कम रोशनी में भी अच्छे से दिखाई देगा। और अगर किसी कारण से रॉड्स की संख्या घट जाती है तो कम रोशनी में हमें नहीं दिखाई देगा। कोन्स के कारण हमें कलर्स दिखाई देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारी आंखों में कोन्स की संख्या अधिक है तो कलर्स हमें साफ-साफ दिखाई देंगे, लेकिन अगर किसी कारण से हमारी आंखों में कोन्स की संख्या कम हो जाती है तो हमें कलर्स को पहचानने में परेशानी हो सकती है। कोन्स ऐसे सेल्स होते हैं जो कि केवल ब्राइट लाइट कंडीशंस में ही एक्टिवेट होते हैं। इसी वजह से डिम लाइट में जब रोशनी बहुत कम होती है तो हमें कलर्स को पहचानने में मुश्किल होता है, लेकिन जब ब्राइट लाइट होता है तो कोन्स एक्टिवेट हो जाते हैं और कलर्स को पहचानना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। रॉड्स क्या करते हैं और कोन्स क्या करते हैं, बच्चे इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं।
आप इसको ट्रिक लगाकर याद कर सकते हैं, जैसे कि रॉड्स जो होते हैं ना वो रोशनी को रिस्पॉन्ड करते हैं। रॉड्स रोशनी एक जैसा है, रॉड्स कितना अमाउंट में रोशनी हमारी आंखों में एंटर कर रहा है उसको रिस्पॉन्ड करते हैं। और जो कोन्स होते हैं ना ये कलर्स को रिस्पॉन्ड करते हैं। C for cones, C for colour. अब यहाँ पर एक डू यू नो दिया गया है जिसमें कि तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। पहला पॉइंट कहता है कि कॉर्निया ह्यूमन बॉडी का एक ऐसा टिश्यू है जिसमें कि ब्लड वेसल्स नहीं पाए जाते हैं। कॉर्निया के अलावा हमारे बॉडी में जितने भी टिश्यूज़ हैं उसमें ब्लड वेसल्स होता है, मतलब उसमें ब्लड सप्लाई होता है, लेकिन केवल कॉर्निया में ब्लड सप्लाई नहीं होता है। दूसरे पॉइंट में बताया गया है कि हमारी आंखों के जो मसल्स होते हैं वो ह्यूमन बॉडी में सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं, मतलब सबसे तेज़ी से रिस्पॉन्ड भी करते हैं और दिन भर में सबसे ज़्यादा काम भी करते हैं। और तीसरे पॉइंट में बताया गया कि हमारी आंखों में लगभग सात मिलियन कोन सेल्स होते हैं जो कि कलर्स को पहचानने में हमारी मदद करते हैं। इसके साथ साथ हमारी आंखों में 120 मिलियन रॉड सेल्स भी होते हैं जो कि कोन सेल्स से कई गुना अधिक है और ये डिम लाइट कंडीशंस में देखने में हमारी मदद करते हैं। हमारी आंखों में जो लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं, जिनमें से कुछ को रॉड्स कहा जाता है और कुछ को कोन्स कहा जाता है, वो कैसे काम करते हैं उसको समझने के लिए एक छोटा सा एक्टिविटी हम लोग कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक ही तरह के बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स लेने हैं। एग्जाम्पल के लिए आप कैप्स ले सकते हैं जिनका कलर्स अलग-अलग हो लेकिन उनका साइज सेम होना चाहिए। सबसे पहले इन सभी कैप्स को ब्राइट रूम में ले जाकर सेपरेट करने की कोशिश कीजिए और उन सभी कैप्स का पाइलिंग उनके कलर्स के हिसाब से कर दीजिए। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं आप पांच ऐसे कैप्स लिए थे जिनका कलर रेड था, तीन ऐसे कैप्स लिए थे जिनका कलर ग्रीन था और दो ऐसे कैप्स लिए थे जिनका कलर ब्लू था। इनको काउंट करने के बाद वापस से इन सभी को आपस में मिला दीजिए। अब आपको रूम का लाइट्स ऑफ कर देना है, लेकिन रूम में हल्का हल्का लाइट होना चाहिए। अब दोबारा सभी कैप्स को उनके कलर्स के हिसाब से सेपरेट करने की कोशिश कीजिए। डिम लाइट में आप सभी कलर के कैप्स को सही से सेपरेट नहीं कर पाएंगे। हो सकता है कि कुछ ग्रीन वाला कैप रेड वाले में चले जाए, हो सकता है कुछ ब्लू वाला कैप ग्रीन वाले में चले जाए। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि कलर्स को पहचानने का काम कोन सेल्स करते हैं, लेकिन डिम लाइट में कोन सेल्स एक्टिवेट नहीं हो पाते हैं और हम लोग कलर्स को ठीक से नहीं पहचान पाते हैं। अब आप इन सभी कैप्स को वापस से मिक्स कर दीजिए और डिम लाइट में ही सात से दस मिनट तक वेट कीजिए। उसके बाद ट्राई कीजिए इसको सेपरेट करने का उसके कलर के हिसाब से। सेपरेट करने के बाद लाइट्स को दोबारा ऑन कीजिए और देखिए कि इस बार आपसे कितना गलती हुआ है। इस बार आप देखेंगे कि आपसे पहले के मुकाबले कम गलती हुआ है, लेकिन इन सात से दस मिनट में ऐसा क्या हो गया जो कि आपसे कम गलती हुआ? इसका रीज़न यहाँ पर बताया गया है। आपसे इस बार कम गलती इसीलिए होगा क्योंकि उन सात से दस मिनट्स में हमारी आंखों में जो लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं वो लाइट के हिसाब से अपने आप को अडेप्ट कर लेते हैं। जैसा लाइटिंग कंडीशन होता है उसी हिसाब से अपने आप को ढाल लेते हैं। उसके बाद डिम लाइटिंग कंडीशन में भी कलर्स को पहचानना हमारे लिए थोड़ा आसान हो जाता है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डू यू नो यहाँ पर दिया गया है, चलिए इसको पढ़ लेते हैं।
यहाँ पर बताया गया कि एनिमल्स में अलग अलग आकार की आंखें पाई जाती है। केकड़े की आंखें बहुत छोटी होती है, वहीं बटरफ्लाइज की आंखें हमें बहुत बड़ी दिखाई दे सकती है क्योंकि ये हजारों छोटी छोटी आंखों से मिलकर बनी होती है। बटरफ्लाइज इन्हीं आंखों की वजह से आगे तो देख ही पाते हैं, साथ ही साथ अपने दोनों साइड और पीछे भी देख पाते हैं। जितने भी नाइट बर्ड्स होते हैं उनको रात में अच्छे से दिखाई देता है, लेकिन दिन में अच्छे से दिखाई नहीं देता है, जैसे कि उल्लू। ऐसा इसीलिए क्योंकि उनके पास कोन सेल्स कम होता है और रॉड सेल्स बहुत ज़्यादा होता है। कोन सेल्स कम होने के कारण वो कलर्स को तो ठीक से नहीं पहचान पाते हैं, लेकिन रॉड सेल्स अधिक होने के कारण वो आसानी से अंधेरे में भी देख पाते हैं। इन बर्ड्स का कॉर्निया बहुत बड़ा होता है और इनका प्यूपिल भी बहुत बड़ा होता है, इस वजह से उनकी आंखों में बहुत अधिक मात्रा में लाइट इंटर कर सकती है। नाइट बर्ड्स इसी वजह से रात के समय में भी बहुत आसानी से देख पाते हैं, लेकिन उनको दिन के समय में देखने में बहुत परेशानी होती है क्योंकि उनका प्यूपिल बड़ा होने के कारण बहुत अधिक मात्रा में उनकी आइज़ में लाइट एंटर कर जाती है। और उनके साथ बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा हमारे साथ होता है जब हम लोग अंधेरे कमरे से निकलकर अचानक से धूप में चले जाते हैं। हमारी आंखें थोड़े समय के लिए जैसे चौंधिया जाती है, नाइट बर्ड्स की आंखें हमेशा दिन के समय वैसे ही चौंधियाते रहती है। जितने भी डे बर्ड्स होते हैं जिनको दिन में सही से दिखाई देता है, जैसे कि काइट, ईगल और चिक, इनके पास कोन सेल्स ज़्यादा होता है और रॉड सेल्स कम होता है। इसी वजह से ये दिन के समय तो अच्छे से देख पाते हैं, लेकिन रॉड सेल्स की मात्रा कम होने के कारण इनको डिम लाइट कंडीशंस में देखने में परेशानी होती है। एक सब टॉपिक यहाँ पर है द ब्लाइंड स्पॉट। अब ये ब्लाइंड स्पॉट क्या होता है, इसको एक लाइन में पहले अच्छे से समझिए, उसके बाद हम लोग इसको रीड करेंगे। हमारी आंखों के सामने जो भी ऑब्जेक्ट आता है उसका इमेज हमारे रेटिना पर बनता है, लेकिन रेटिना का ये वाला पार्ट देखिए जहाँ से ऑप्टिक नर्व निकला हुआ है। ऑप्टिक नर्व का काम होता है आंख जितना भी इंफॉर्मेशन कैप्चर किया उसको हमारे ब्रेन तक पहुंचाना। जब किसी ऑब्जेक्ट का इमेज इस वाले एरिया पर बनता है तो वो ऑब्जेक्ट हमें दिखाई नहीं देता है, क्योंकि यहाँ पर ना तो रॉड्स होते हैं ना ही कोन्स होते हैं। वही सब चीज़ यहाँ पर बताया गया है कि जहाँ पर ऑप्टिक नर्व और रेटिना मिलते हैं, जहाँ पर उनका जंक्शन होता है, वहाँ पर ना तो रॉड सेल्स होते हैं ना ही कोन सेल्स होते हैं। इसीलिए उस पॉइंट पर कोई इमेज का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि वो लाइट इनसेंसिटिव होती है, वो लाइट को सेंस कर ही नहीं सकती है। इसी पॉइंट को हमारी आंखों का ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। ब्लाइंड स्पॉट एग्जिस्ट करता है, इसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए हम लोग एक छोटा सा एक्टिविटी कर सकते हैं। एक्टिविटी में बस हमें ये करना है कि किसी तरह ऑब्जेक्ट के इमेज का फॉर्मेशन इस वाले पॉइंट पर करवा देना है और देखना है कि जब ऑब्जेक्ट का फॉर्मेशन इस वाले पॉइंट पर होता है, यानी कि ब्लाइंड स्पॉट पर होता है, तब हमें कैसा रिजल्ट देखने को मिलता है। इस एक्टिविटी के लिए सबसे पहले हमें एक मोटा सा ब्लू कलर का ब्रोकन लाइन ड्रॉ करना है और एक रेड सर्कल भी ड्रॉ करना है, जैसे कि यहाँ पर किया गया है। पेपर के शीट पर इन दोनों के बीच का डिस्टेंस यानी कि लाइन और सर्कल के बीच का डिस्टेंस लगभग 6 से 8 सेंटीमीटर के आसपास होना चाहिए। अब इस पेपर शीट को हमें अपनी आंखों से एक हाथ की दूरी पर रखना है और अपने दाईं आंख को बंद कर लेना है। आपको रेड सर्कल को देखते हुए पेपर शीट को धीरे-धीरे अपने हेड के पास लाना है। आप देखेंगे कि एक खास डिस्टेंस पर आने के बाद आपको ब्रोकन लाइन ब्रोकन नहीं दिखेगा, मतलब ये जो लाइन बीच से टूटा हुआ है ना, ये टूटा हुआ नहीं दिखेगा, आपको एक सिंगल लाइन दिखेगा। ऐसा तब होगा जब ब्रोकन लाइन का इमेज हमारे रेटिना के ब्लाइंड स्पॉट पर बनेगा। जब इस वाले पोर्शन का इमेज हमारे रेटिना के ब्लाइंड स्पॉट पर बनेगा तो हमारा ब्रेन इस वाले पोर्शन को नेग्लेक्ट ही कर देगा और हमें ये वाला पार्ट दिखेगा और ये वाला पार्ट दिखेगा, दोनों पार्ट एक साथ दिखेगा और हमें ऐसा लगेगा कि ये दो लाइन नहीं है, ये पूरा एक ही लाइन है। अब आपको same activity vertical broken lines और एक क्रॉस के साथ करना है और इस बार आपको अपने लेफ्ट आई को क्लोज करना है। इसमें भी आपको उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करना है और देखना है कि क्या ये ब्रोकन लाइंस भी हमें पूरी दिखाई देती है या नहीं। सबसे अंतिम में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया है कि जो ब्लाइंड स्पॉट का पोजीशन होता है ना, वो हमारे लेफ्ट आई के लिए और राइट I के लिए डिफरेंट हो सकता है। दोनों आंखों का blind spot exactly same place पे नहीं होता है। एक और you know यहाँ पर दिया गया है जिसमें बताया जा रहा है कि ऑक्टोपस की जो आंखें होती है उसमें ब्लाइंड स्पॉट नहीं होता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि ऑक्टोपस के रेटिना पर जितने भी फोटो रिसेप्टर्स होते हैं, जितने भी लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं, वो आंखों के इनर पार्ट में होते हैं। मान लेते हैं ये ऑक्टोपस का आंख है और ये इसका रेटिना है। जितने भी फोटो रिसेप्टर्स होते हैं ना, वो आंखों के अंदर वाले पार्ट में ही होते हैं, इनर पार्ट में होते हैं। जो सेल्स इंफॉर्मेशन को कैरी करके ब्रेन तक ले जाते हैं वो आंखों के आउटर पार्ट में ही होते हैं, मतलब इंफॉर्मेशन भेजने वाले सेल्स इस वाले पार्ट में होते हैं। इन्हीं सेल्स से ऑप्टिक नर्व्स कनेक्टेड रहते हैं जिनसे होकर इंफॉर्मेशन ब्रेन तक पहुंचता है। ये ऑप्टिक नर्व्स कभी भी रेटिना को क्रॉस नहीं करते हैं, इसी वजह से ऑक्टोपस की आंखों में ब्लाइंड स्पॉट नहीं पाया जाता है। एक और सब टॉपिक यहाँ पर है how do we see colours, यानी कि रंगों को हम लोग कैसे देख पाते हैं, रंगों को हम लोग कैसे पहचान पाते हैं। हम जानते हैं कि हमारे रेटिना पर बहुत बड़ी संख्या में लाइट सेंसिटिव सेल्स होते हैं, जिनमें से कुछ का आकार रॉड जैसा होता है और कुछ का आकार कोन्स जैसा होता है। जितने भी रॉड के आकार के सेल्स होते हैं वो इंसिडेंट लाइट एनर्जी के अमाउंट को रिस्पॉन्ड करते हैं, मतलब हमारी आंखों में कितना लाइट जा रहा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का काम रॉड शेप्ड सेल्स का होता है। इन्हीं सेल्स के कारण हमें ब्राइटनेस और डार्कनेस के बारे में पता चलता है। लेकिन डिम लाइट कंडीशन में रॉड्स तो काम करते हैं लेकिन कोन्स काम नहीं कर पाते हैं। कोन्स मेनली उन कलर्स को रिस्पॉन्ड करते हैं जो कि इंसिडेंट लाइट में प्रेजेंट होता है। ये सेल्स केवल तभी एक्टिव होते हैं जब हम ब्राइट लाइट में होते हैं और इसी के वजह से हमें कलर के बारे में पता चलता है कि हमारे सामने जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है वो किस कलर का है। रेटिना पर जो कोन्स होते हैं वो जनरली तीन कलर्स के लिए ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, जिनमें कि एक है रेड कलर का लाइट, दूसरा है ग्रीन कलर का लाइट और तीसरा है ब्लू कलर का लाइट।
अब चलिए इन दोनों do you know को भी पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम लोग क्लास को एंड कर देंगे। इसमें बताया गया है कि कुछ लोगों में जेनेटिक डिसऑर्डर होने के कारण उनके जो कोन सेल्स होते हैं वो कुछ खास कलर्स को ही रिस्पॉन्ड कर पाते हैं, सभी कलर्स को रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते हैं, सभी कलर्स को नहीं पहचान पाते हैं। ऐसे लोग कलर्स को डिफ्रेंशिएट तो नहीं कर पाते हैं, लेकिन उनको दिखाई सब कुछ देता है, इसीलिए उन्हें कलर ब्लाइंड कहा जाता है। कुछ लोगों में रॉड सेल्स की संख्या कोन सेल्स से कम होती है, इस वजह से उन्हें डिम लाइट कंडीशंस में देखने में परेशानी होती है, रात के समय उन्हें दिखाई नहीं देता है ठीक से, और इस डिफेक्ट को नाइट ब्लाइंडनेस कहा जाता है। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कलर ब्लाइंड होने का मतलब क्या होता है और नाइट ब्लाइंडनेस क्या होता है, तो आप इन दोनों पॉइंट्स को अच्छे से याद रखिएगा। यहाँ पर बताया गया है कि अलग-अलग एनिमल्स में जो कलर्स को पहचानने की शक्ति होती है वो रॉड सेल्स और कोन सेल्स के डिफरेंट स्ट्रक्चर के कारण सेम नहीं होती है। सभी एनिमल्स कलर्स को डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं, हो सकता है उनको रेड और ग्रीन कलर सेम टाइप का दिखाई देता हो। बहुत सारे लिविंग थिंग्स है जिसमें कि हम लोग भी आते हैं, एप्स आते हैं, मंकीज, बर्ड्स और फिशेस आते हैं, वो आसानी से कलर्स को पहचान सकते हैं, उनको कलर्स में अंतर निकालना आता है। अधिकतर पालतू जानवर एक्चुअल में कलर ब्लाइंड होते हैं, वो अधिकतर कलर्स को नहीं पहचान पाते हैं। जैसे कि अगर हम लोग गाय के सामने कोई रेड कलर का ऑब्जेक्ट रखते हैं तो उसको वो रेड कलर का नहीं दिखाई देता है। इसके अलावा मधुमक्खी कुछ ऐसे कलर्स को भी देख पाती है जो कि हम लोग नहीं देख पाते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि मधुमक्खियों के पास कुछ ऐसे कोन्स भी होते हैं जो कि अल्ट्रावायलेट लाइट के लिए भी सेंसिटिव होते हैं। वो अल्ट्रावायलेट लाइट को भी कैप्चर कर सकते हैं, उसका इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। तो फाइनली हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। अगर आपको इस चैप्टर का सेकंड पार्ट भी चाहिए तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा, और अगर आपको किसी और चैप्टर का एक्सप्लेनेशन भी चाहिए तो भी कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको साइंस के सभी चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे। और अगली क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।